जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बेहतर होंगे और अपनी तैयारी भी बहुत ही बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी police कांस्टेबल की तैयारी को और इम्प्रूव कैसे करें हम, क्योंकि ये कुछ ऐसा समय है कि अगर आपने यहाँ पर थोड़ी सी भी लापरवाही करी तो आप बहुत पीछे यहाँ पर चले जाओगे। आपको याद होगा कि आपकी थोड़ी सी लापरवाही की वजह से आपके फार्म गलत हो गए हैं, तो उसके लिए आप करेक्शन डेट का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अगर यहाँ पर आपने थोड़ी सी लापरवाही करी तो आपका exam भी गलत हो जाएगा। और ध्यान रहे, exam अगर एक बार गलत हो गया तो इसमें आपको करेक्शन की कोई भी डेट नहीं मिलेगी, तो इसलिए यहाँ पर बिल्कुल भी आपको लापरवाही नहीं करनी है। फार्म में अगर गलती हो गई है, मैंने इसके लिए वीडियो बना दिया है, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने नहीं देखा है तो उसको जा करके देख सकते हैं, और अगर अभी आपने फार्म को नहीं भरा है तो गलती आपको नहीं करनी है। अब हम बात करते हैं कि सर हम अपनी तैयारी को इंप्रूव कैसे करें। देखो यहाँ पर दो तरीके के बच्चे होंगे, मुझे पता है। सबसे पहले तो वो जिनका सिलेबस एकदम कंप्लीट हो चुका है, आज कंप्लीट हो चुका है या फिर आज के बहुत दिन पहले उनका सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, तो श्योर है कि वो अब प्रैक्टिस कर रहे होंगे। वो चाहे किसी ऑफलाइन बुक से अपनी प्रैक्टिस कर रहे हों या फिर कहीं ऑनलाइन वो मॉक टेस्ट दे रहे हों, दोनों तरीके उनके लिए बेहतर हैं। जहाँ से भी उनको कंफर्टेबल होता होगा वो अपनी तैयारी उस तरीके से कर रहे होंगे। दूसरी बात यहाँ पर यह है कि जो बच्चे अभी तक अपने सिलेबस कंप्लीट नहीं कर पाए हैं वो क्या करें, क्या वो अपना प्रैक्टिस सेट लगाएं या फिर अ, अपने सिलेबस को वो कंप्लीट करें। तो देखो मैं आपको बता दूं, सिलेबस जब तक आप कंप्लीट नहीं करोगे आप प्रैक्टिस सेट किस चीज़ का लगाओगे। लेकिन यहाँ पर बात यह है कि सर सिलेबस बहुत लंबा है, अब हम कैसे कंप्लीट करें। तो देखो ये आपकी गलती है और आपको एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा मेहनत आपको करनी पड़ेगी। कैसे करना है ध्यान रहे आपको, आपका जो exam है वो फरवरी में है, अट्ठारह तारीख को, यानी कि फरवरी में भी आपको अट्ठारह दिन का टाइम मिलेगा और अगर उस अट्ठारह दिन में भी आप प्रैक्टिस कर लेते हैं तो वो आपके लिए सफिशिएंट रहेगा। यानी कि आप ये मान के चलो कि जनवरी तक अगर आपने अपना सिलेबस कंप्लीट कर लिया, वो किसी भी सब्जेक्ट का हो, चाहे वो हिंदी का हो, जीके जीएस का हो, मैथ का हो या फिर, अ, रीजनिंग का हो, इन सभी के सिलेबस आपको कंप्लीट करने ही पड़ेंगे। खासकर ये ध्यान रहे आपको कि जिस भी सब्जेक्ट में जिस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसका सिलेबस तो आपको श्योर है कि कंप्लीट करना ही करना है। और इन चारों सब्जेक्ट में से दो सब्जेक्ट ऐसे हैं जो आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो सिलेक्शन में अहम रोल अदा करते हैं, वो आपका है हिंदी और रीजनिंग। तो ध्यान रहे इन दोनों पे आपको ज़्यादा टाइम देना है। ज़्यादा टाइम देने का मतलब ये है कि अगर इनमें आपका अभी अच्छा स्कोर नहीं आ रहा है तो आपको एनालिसिस करना है, देखना है कि कौन से टॉपिक में कहाँ अभी हमें दिक्कत हो रही है, क्योंकि हिंदी में और रीजनिंग में तो आपको बेहतर स्कोर करना ही पड़ेगा अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो। अगर इन दोनों में भी आपका बेहतर स्कोर नहीं हुआ तो ध्यान रहे आप सिलेक्शन में बहुत पीछे खड़े नजर आ रहे हो। तो इन दोनों में कहीं भी कोई भी दिक्कत हो रही है तो आपको श्योर है कि अभी भी मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि जीके जीएस में, अ, लगभग बच्चे कमजोरी होते हैं, मैथ भी सभी बच्चों का अच्छा नहीं होता है, लेकिन आप सभी जानते हैं हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें लगभग सभी बच्चे अपना बेहतर स्कोर करते हैं। तो जिसमें सभी बच्चे आगे हैं, अगर वही सब्जेक्ट आपका वीक है, वही सब्जेक्ट आपका ख़राब है, उसी में आपके कम नंबर आ रहे हैं, तो श्योर है कि आप उनसे बहुत पीछे यहाँ पर हो जाओगे। और जो दूसरे सब्जेक्ट हैं उनमें अगर आपको महारत भी हासिल है तो उनमें आप इतना ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं कर पाओगे कि इसकी भरपाई आप वहाँ पर कर पाओ, क्योंकि उसमें भी वो बच्चे कुछ ना कुछ तो वहाँ पर ज़रूर करेंगे। तो अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो ये वही समय है जब आपको अपनी पूरी ताकत लगा देनी है, हंड्रेड परसेंट अपना लगा देना है। केवल कहना नहीं है कि सर हम अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं, अपना लगा देना है। जितने भी समय आपको बैठना है पढ़ने के लिए, एकदम असली वाली पढ़ाई करनी है। असली वाले का मतलब आप सभी लोग समझते होंगे, किताबें खोल करके रखने से पढ़ाई नहीं होती है, उसको पढ़ना पड़ता है, उसको समझना पड़ता है, अच्छे तरीके से ध्यान में लगाना पड़ता है। तो उम्मीद है बातें आपको समझ में आ गई होंगी और आप अपनी तैयारी को इंप्रूव करेंगे। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। इस वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा, और चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। जय हिंद।